तो गाइज स्वागत है आपके अपने YouTube channel only regular study में। गाइज आज मैं आप लोगों को कक्षा एट का VVI objective question science subject का चैप्टर फोर विद्युत धारा का रासायनिक प्रभाव को कवर करने वाला हूं। यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको अगले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
यदि आप फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड चैप्टर का वीडियो नहीं देखे होंगे तो प्लीज़ देख लें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज की वीडियो का सबसे पहला प्रश्न है, इनमें कौन विद्युत धारा का सुचालक है? तो इसका पहला ऑप्शन है लकड़ी, दूसरा ऑप्शन है रबड़, तीसरा ऑप्शन है कागज और चौथा ऑप्शन है पीतल। तो इसका सही उत्तर होगा पीतल। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर टू, निम्नांकित में कौन विद्युत का कुचालक है? तो इसका पहला ऑप्शन है तांबा, दूसरा ऑप्शन है लोहा, तीसरा ऑप्शन है एल्यूमिनियम और चौथा ऑप्शन है रबड़। तो इसका सही उत्तर होगा रबड़। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नांकित में कौन विद्युत का चालक नहीं है? तो इसका पहला ऑप्शन है तांबा, दूसरा ऑप्शन है लोहा, तीसरा ऑप्शन है प्लास्टिक और चौथा ऑप्शन है ग्रेफाइट। तो इसका सही उत्तर होगा प्लास्टिक। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नांकित में कौन सी ऐसी धातु है जिसमें विद्युत लेपन के द्वारा किसी वस्तु की चमक को बढ़ाया जा सकता है? तो इसका पहला ऑप्शन है लोहा, दूसरा ऑप्शन है क्रोमियम, तीसरा ऑप्शन है तांबा और चौथा ऑप्शन है एल्यूमिनियम। तो इसका सही उत्तर होगा क्रोमियम। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नांकित में कौन सा घोल विद्युत का सुचालक है? तो इसका पहला ऑप्शन है नींबू का रस, दूसरा ऑप्शन है नल का पानी, तीसरा ऑप्शन है सिरका और चौथा ऑप्शन है खाद्य तेल। तो इसका सही उत्तर होगा नींबू का रस। प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सिक्स, विद्युत धारा के किस प्रभाव का उपयोग विद्युत लेपन में होता है? तो इसका पहला ऑप्शन है ऊष्मीय प्रभाव, दूसरा ऑप्शन है चुंबकीय प्रभाव, तीसरा ऑप्शन है रासायनिक प्रभाव और चौथा ऑप्शन है इनमें कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर होगा रासायनिक प्रभाव। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सेवन, खाद्य पदार्थों को संरक्षित करने के लिए लोहे के डिब्बे पर किस धातु का विद्युत लेपन किया जाता है? तो इसका पहला ऑप्शन है टीन, दूसरा ऑप्शन है जिंक, तीसरा ऑप्शन है एल्यूमिनियम और चौथा ऑप्शन है लोहा। तो इसका सही उत्तर होगा जिंक। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर एट, लोहे के पुल को जंग से बचाने के लिए किस धातु का विद्युत लेपन किया जाता है?
तो इसका पहला ऑप्शन है क्रोमियम, दूसरा ऑप्शन है चांदी, तीसरा ऑप्शन है जिंक और चौथा ऑप्शन है टीन। तो इसका सही उत्तर होगा जिंक। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर नाइन, विद्युत धारा की सहायता से किसी धातु के सतह पर इच्छित धातु का परत निक्षेपित करने की प्रक्रिया को कहते हैं। तो इसका पहला ऑप्शन है विद्युतदर्शी, दूसरा ऑप्शन है विक्षेपण, तीसरा ऑप्शन है विद्युत लेपन और चौथा ऑप्शन है वैद्युत बल। तो इसका सही उत्तर होगा विद्युत लेपन। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर टेन, विद्युत धारा उत्पन्न करता है। इसका पहला ऑप्शन है केवल ऊष्मीय प्रभाव, दूसरा ऑप्शन है केवल रासायनिक प्रभाव, तीसरा ऑप्शन है केवल चुंबकीय प्रभाव और चौथा ऑप्शन है ऊष्मीय चुंबकीय एवं रासायनिक प्रभाव। तो इसका सही उत्तर होगा ऊष्मीय चुंबकीय एवं रासायनिक प्रभाव। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्नांकित में से कौन सा पदार्थ विद्युत का हीन चालक है? तो इसका पहला ऑप्शन है अशुद्ध जल, दूसरा ऑप्शन है नींबू पानी, तीसरा ऑप्शन है सिरका और चौथा ऑप्शन है साबुन पानी। तो इसका सही उत्तर होगा अशुद्ध जल। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, जब चालक विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तब विलयन का रंग में परिवर्तन होता है, यह संकेत करता है। तो इसका पहला ऑप्शन है विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव का, दूसरा विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव का, तीसरा ऑप्शन है विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का और चौथा ऑप्शन है विद्युत धारा के तड़ित प्रभाव का। तो इसका सही उत्तर होगा विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव का। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, बिजली मिस्त्री हाथ में रबड़ के दस्ताने पहनकर काम करता है क्योंकि? तो इसका पहला ऑप्शन है सामान पकड़ने में सहायता होती है, दूसरा ऑप्शन है हाथ में जलन नहीं होती है, तीसरा ऑप्शन है हाथ में बिजली का झटका नहीं लगता है और चौथा ऑप्शन है हाथ में घर्षण नहीं होता है। तो इसका सही उत्तर होगा हाथ में बिजली का झटका नहीं लगता है। अगला प्रश्न और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, साइकिल के हैंडल तथा पहियों के रिम को चमकदार बनाने के लिए किस धातु का विद्युत लेपन किया जाता है? तो इसका पहला ऑप्शन है क्रोमियम, दूसरा ऑप्शन है तांबा, तीसरा ऑप्शन है एल्यूमिनियम और चौथा ऑप्शन है लोहा। तो इसका सही उत्तर होगा क्रोमियम। तो गाइज आज मैं आप लोगों को कक्षा एट का VVI objective question करवाया। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करें। तो गाइज मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।